कर देखें बच्चे हमने जो संब लाश्ट वीडियों किये उसे आगे हम करती है ठीक है हमारे बच्चो पॉस्टन अब आई बाता है क्या है क्लास 10th students of a secondary school 10th class का बच्चे है बच्चो इन क्रिसी नवर have been polluted a rectangular plot ये कोई जगा है यहाँ पे school है वहाँ पे क्या चीज़ आणोट की है एक rectangular plot of land for their gardening activities gardening activities के लिए एक rectangle से में एक plot दिया गया है ठीक है बच्चो saplings of bulmogar are planted इसके अंदर क्या लगा रखे गुल्मोहर के पेड़ लगा रखे लगा है उसके जो के हमारे पास है फूल अप्टे मुल लगा रखे लगा है on the boundary और उसकी boundary पे लगा रखे है अंदर ने लगा है यह boundary प देखो figure में भी आपको देखा है ठीक there is a triangle grassy lawn in the plot इसके बीच में छोटा सा triangle की shape में lawn है और हो भी कहता है grass ठीक है as shown in the following figure the students are to sow seals of flowering plants on the remaining area of the plot इनको इसके बीच में इसको छोड़के क्या लगाने है sils float करता है ठीक है a b c d एक rectangular area है और इसकी boundary पे यहां पे लगाने है यहां पे भी ऐसे ही है यह हमारे पास आपको यह figure अपनी math की book में से देखके as this बनानी है ठीक है बच्चो और अच्छे से बनानी है और line पे line नहीं लगानी है तो बच्चो यह पूरी figure दे रखी है और इसमें उपर गोल गोता है उच्छ तक क्या है हमारे से बोगता है अगर बच्छो यह A हमारा origin आएगा तो AD कैसे खीत होगा एजे X axis और AB कैसे खीत होगा एजे Y axis तो बच्चो उसके according हमें क्या करना है P क्या हो आरेके coordinates find out कर अगर A को हम origin बाद देते हैं तो हमारे पास P के लिए हम क्या दरेगे बच्छो ऐसे यहां पे इसको match कराएंगी औ अगरे coordinates दालती है P से क्यों से और A से और जहां जहां यह meet करें तो हमारे पास क्या आजाएंगी उसके coordinates आजाएंगी तो ऐसे हमें हमें लिखते हैं कि A as original, coordinates of P क्यों R, P के क्या है उसको 4,6, क्यों के 3,2 and R के 6,5 जब आपको पर प्रस यही आजाएंगी तो आपको परस यह दा ओरीजन, अब एक ही जग है P कुन हो गया हमारा ओरीजन, C हो गया बच्चों, अगर C हमारा ओरीजन है तो यह हमारे पास है यह Y-axis और यह X-axis के तरह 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 होगा, तो उसके coordinates जिन हम यहां से count कर लेंगा, वार गू, 3,4,5,6,7,8,9,9,9,11,12, जब पी आएंगा हमा C'dP, तो भुच्चों, हमारे पास coordinates आजाएगे, टेकिंग C ऐस, as it, origin, coordinates of P, Q, R, 12,200, 16,10,3, 10,3, तो भुच्चों, यह हमारे पास coordinates आजाएगे, तब हम C को, क्या लेंगे, ओरीजन लीचों धानलेंगे यहां से परपे परिजन दालनेंगे, बच्चों, हम इसमें आएगा हमारे पास इसको मेंट कर जाए क्या हो भी और आजी तो हम देख लेगे हमें कहां कहां भी मेंट करते हैं तो हमारे पास कोडिनेस आजाएंगी फिबर्चुस के थर्ड पार्ट है कुछ था है और सो काल्कुलेट था अर्यार ओफ दा ट्रैंगल्स Of the triangles in these cases A, P, Q, R हमारे पास 1st case में आए और एक और या और या कोडिनेस आएंगी तो तो धो सेम ट्रैंगल्स हमें दो तो अलाइ जबर्ट फिर के से निकां दिए, एक बार A को ओरीजन लेके, एक बार C को ओरीजन लेकर. तो दो बार हमें क्या निकांता है? A यह दिए निकांता है, ठ्राइ निकांता है, ठ्राइड लेकर. कि क्या अजरिब गिया दब अच्छो यह ट्रायब्ड अब हमारेगे है चाहे इस ट्रैजल कारेविrou यह ट्रेया हम तरिक्वेसे nat अड्रायं से अपया थे Alors वह अब अच्छो हमारे पर समय को साहता है, question number six The vertices of a triangle ABC are A, B and C यह तीन vertices यह रखे हैं, यह triangle के हैं यह line is drawn to intersect side AB and AC at D and E यह triangle ABC है, एक line draw के हमने वो AB को D point पे intersect करती है AC को E point पे intersect करती है बच्छो यहां intersect करती है D and E point such that AD upon AB is equal to AE upon AC is equal to 1 upon 4 calculate the area of triangle ADP तो यह triangle है, इसका area निकांगो और compare करो कि इसको ABC से तो यह पूरा है हमारे पास अब यह question है, बच्छो ABC तीन voltage है हमारे पास इस तरह के question हमने exercise के अंदर भी किया है 7 by 4, जहां में हमारे पास 3 by 7 आया है ठीक है बच्छो, वही काब हम यहाद रहेगी, यह देशो दिरक्ट है हमारे को ठीक है यह देखी लिए हमने AB को क्या लिख सकता हूँ? AB को, AD plus AB लिख सकता हूँ AB को, AD plus AC ऐसे लिख सकता हूँ बच्छो अब यह तीन दर्म आपस में इक्वल है तो 1st और लाज इक्वल है, 2nd और लाज इक्वल है ऐसे लिख सकते हैं, लिख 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 हमें AB को 1-3 में इसको बिबारी को बता है इसी तरह से E-point पे AC को 1-3 में इंटरसेक्ट रहता है तो बच्छो हम D-point के coordinates by section formula निकाल सकते हैं X1, Y1, X2, Y2, M1, M सेम का हम यहां दरेके बच्छो तो हमने बच्छो हमने बच्छी ही D and E intersects AB and AD in ratio 1-3 ठीक है बच्छो फिर coordinates of points B by section formula हमने यहां निकाल दिया बच्छो यह पूरसों कहती है यह आगा 30.4, 90.4 ऐसे ही हमने बच्छी जाए दिया E-points के coordinates यहां निकाल दिया बच्छो हमने same बच्छी हमने पूरेक्ट यहां पे किया E-points के coordinates यहां आगे फिर बच्छी पूरेक्ट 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 के coordinates यहां आगे area of triangle A, E, E इस triangle का area बताओ पूरेक्ट हमारे पास है 1 upon 2 x1 y2 minus y3 plus x2 y3 minus y1 plus x3 y1 minus y2 यह पूरेक्छों तो x1 y1 यहां से आगे x2 y2 यहां से और x3 y3 e-point यहां से सब कूछ पूरेक्ट कर देया है बच्छों आपको यह मैंने आपको के लिए छोड़ते हैं जैसे कि आप इसको सोर्ज पर हो तो हमारे पास 50 एलगों चर्टे की तो schedule and answer आज़े answer मतलब A, E, E का area बताओ फिर बहुता है उसको compare खरो पूरे triangle ABC के area से तो ABC का भी area निखालना बड़े लख में तो ABC का भी area निखालना के लिए formula तो हमारा CMD है बच्छों तो X1, Y1, X2, Y2, X3, Y6 कहां से आएंगे ABC प्रोएंगे पूट करने है आपको तो क्या आगे तो ट्रफ 1, 2, scale 3, 1 फिर इसको हमने क्या किया रेसो निखा दिया रेसो वो A, E of Strangle A, E, E पूर A, E of Strangle A, B, C तो बच्छों उपर तो हमारे लगे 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 इसका मतलब क्या है यह उपर एरिया है वो हमारा एरिया है वो हमारा एक उनिट आगा और पूरा एरिया कितना है 16 unit है ठीक है तो हम यहां पर लेगे लेते हैं दर एरिया ओफ ट्रैंगल A, D, E रेसो ओफ एरिया ओफ ट्रैंगल A, B, C इतना आगे है 1 रेसो 16 तो यह अगर 16 unit है तो इस ट्रैंगल A, D, E का एरिया है 1 unit अगर A, B, C का एरिया 32 unit है तो A, D, E का आएगा 2 unit ठीक है बच्छो तो यह इसका 16 times है A, B, C का एरिया किसका 16 times है A, D, E के एरिया तो यह तो यह ताव पुकर दो जगर तो का एरिया यह जगर